Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. So आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं अबाउट द टाइम टेबल। तो बहुत सारी ऐसी न्यूज मुझे मिल रही थी और बहुत सारे बच्चों ने भी मुझे मैसेजेस किए थे कि देयर इज अ कंफ्यूजन कि whether the exams are going to be postponed या एग्जाम जो है वो 10 अक्टूबर से होंगे कि नहीं होंगे और एग्जाम्स जो है वो आफ्टर दिवाली होने के कितने चांसेस है। तो वो सारी चीजों के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहे सो that ये जो बेसिक कंफ्यूजन आपके दिमाग में है उसके बारे में हम एक डिस्कशन कर पाए। तो अगर आपने देखा होगा बेसिकली कि अभी जो TYBCOM semester 5 जो MUMBAI UNIVERSITY का जो एग्जाम है uh, उसका overall official time table university ने लास्ट वीक में दिया था और वो टाइम टेबल में टेंथ ऑफ अक्टूबर से आपकी एग्जाम थी। तो टेंथ ऑफ अक्टूबर से आपकी एग्जाम थी, मतलब दिवाली के पहले आपकी एग्जाम जो थी वो खत्म हो रही थी। लेकिन एक दो से तीन दिन पहले आपने देखा होगा न्यूज़पेपर की कटिंग व्हाट्सएप के थ्रू सबके पास आई है, बहुत सारे लोगों के पास मैसेजेस आ रहे हैं कि एग्जैक्टली कि since the students are attempting this examination of offline mode after two years, so उसके बेसिस पे स्टूडेंट्स uh, ने रिक्वेस्ट किया है कि एग्जैक्टली कि ये जो एग्जाम है कि आफ्टर दिवाली लेना चाहिए। ऐसा उस न्यूज के ओवरऑल कटिंग्स में मैंने जिस बेसिस पे पढ़ा है उसमें ऐसा दिया था। तो अभी क्वेश्चन ये अराइज होता है बिकॉज स्टूडेंट्स के माइंडसेट में कंफ्यूजन है कि अभी हम आ, हमारे प्रिपरेशंस को उसी आ, वे से पढ़े या थोड़ा स्लो हो जाए, सिंस अगर एग्जाम दिवाली के बाद होगा तो ऑब्वियसली आपके पास थोड़ा सा ज्यादा टाइम आफ्टर दिवाली रह सकता है। लेकिन अगर हम ये सोच के प्रिपरेशंस करें कि अगर आपका एग्जाम पोस्टपोन नहीं हुआ, देखो एग्जाम पोस्टपोन होना नहीं होना, there are top people, executives जो है, बड़े बड़े लेवल के जो लोग हैं, वो यूनिवर्सिटी लेवल पे मीटिंग लेके डिसाइड कर लेंगे कि एग्जैक्टली इसमें क्या एक अच्छा फेवरेबल डिसीजन लिया जाए। लेकिन हम उनके डिसीजंस के ऊपर वेट करेंगे और हम हमारे प्रिपरेशंस को स्लो कर देंगे तो वो एक सही बात नहीं है। तो आपको करना क्या है, बेसिकली आपको क्या करना है, आप जिस तरीके से प्रिपरेशंस कर रहे थे उसी तरीके से आपको प्रिपरेशंस को कंटिन्यू रखना है। आपको क्या करना है, जैसे आप प्रिपरेशंस कर रहे थे उसी तरीके से आपको प्रिपरेशंस कंटिन्यू रखना है। अगर एग्जाम को पोस्टपोन्ड होना है तो दो से तीन दिन में हमारे पास यूनिवर्सिटी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पे भी आपको मिल जाएगा। और उसके बाद तो पूरा ये पिक्चर क्लियर ही हो जाएगा कि एग्जैक्टली POSTPONED होगा कि नहीं होगा। जो अभी एक माइंडसेट हमारा बना हुआ है कि POSTPONED होगा नहीं होगा, तो वो तो हमको फाइनलाइज हो ही जाएगा। लेकिन आप अगर अभी ये माइंडसेट बना लोगे कि एग्जाम अभी POSTPONED होने वाला है और एग्जाम POSTPONED होने वाला है, तो हमारा माइंड प्रिपेयर क्या करेगा कि we have more time in hand now and we will be studying कि आफ्टर दिवाली है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम मिल जाएगा, आराम से पढ़ लेंगे। बट ये अभी से आप प्रिपरेशंस में कोई भी चेंजेस ना लाए। प्रिपरेशन जैसे आप टेंथ अक्टूबर के बेसिस पे कर रहे थे, सिमिलर वे पे आप प्रिपरेशंस करें, सो that जो प्रॉब्लम आपके माइंडसेट में अभी फिलहाल आया है कि POSTPONED होगा तो टाइम मिल जाएगा तो हम स्लो हो जाएंगे, इसलिए आपको टेंथ ऑफ अक्टूबर के बेसिस पे ही एग्जाम है, इसी तरीके से प्रिपरेशंस करना है। और अगर फिर POSTPONED होता है तो क्या होगा फिर, तो that is better for us, because आपको फिर एक्स्ट्रा टाइम थोड़ा मिल जाएगा ताकि आप अच्छी तरीके से रिविजन्स कर पाए, अच्छी तरीके से और प्रिपरेशंस कर पाए। लेकिन फिलहाल तक हम जब तक यूनिवर्सिटी का कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आता है तब तक हम आ, इस बेसिस पे प्रिपरेशंस करेंगे कि टेंथ ऑफ अक्टूबर को आपकी एग्जाम है। बिकॉज अगर हम अ, अभी आप बहुत सारे वीडियोस आपको यूट्यूब पे मिलेंगे, एग्जाम POSTPONED होगी, ये होगी, हंड्रेड परसेंट चांसेस है, ये है वो है, लेकिन देखो जब तक हमारे पास कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पे नहीं आता है तब तक हम इसी बेस पे प्रिपेयर करेंगे कि टेंथ ऑफ अक्टूबर तक आपको पूरा अपना प्रिपरेशंस प्रिपेयर करना है, जैसा आपका फर्स्ट पेपर फाइनेंशियल अकाउंटिंग है उसके बेसिस पे प्रिपेयर करना है। अगर POSTPONED हो जाता है तो थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम मिल जाएगा, और अगर POSTPONED नहीं होता है तो भी हमें कुछ प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, इस बेसिस पे आप प्रिपरेशंस करोगे। और दूसरा, मैंने आपको पहले भी बताया था कि आपको बहुत सारे रिवीजन के रिलेटेड वीडियोस मिलने वाले हैं। एग्जाम से एक दिन पहले हम अ, बहुत सारे कंसेप्ट्स के ऊपर फोकस करेंगे जो आपके नॉर्मली एग्जाम में जाके सिली मिस्टेक्स होते हैं। Everything you are going to get on this channel, तो इसीलिए आपको subscribe का बटन और बेल आइकन प्रेस करना है, उसमें बेनिफिट आपका ही है, ताकि आपको इससे ज्यादा से ज्यादा एडवांटेज मिल पाए। और दूसरा, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, गूगल प्ले स्टोर पे ऐप भी अवेलेबल है last minute revision with RSM, उसको भी डाउनलोड कर ले, वहां पे भी आपको कुछ ना कुछ प्रोडक्टिव चीजें मिलती रहेगी सो that आपको उसका यूज हो पाए। पीडीएफ्स वगैरह सारे मैं यूट्यूब में शेयर नहीं कर सकता, तो जो भी पीडीएफ्स होते हैं वो सारे पीडीएफ्स मैं ऐप में स्टडी मटेरियल के टैब में अपलोड कर देता हूँ, और ऐप के अंदर स्टडी मटेरियल का जो टैब है वो टोटली फ्री है, उसमें कुछ पेड कोर्सेज भी है, लेकिन मैंने बहुत ही मिनिमम चार्जेस रखे हैं, जस्ट वन नाइनटी नाइन। अगर आपको इंटरेस्ट है तो आप वो पेड कोर्सेज भी देख सकते हैं, वरना फ्री का भी बहुत मटेरियल वहां पे आपको मिलेगा।
टेलीग्राम में पहले मैं शेयर करता था, लेकिन अभी एक प्रॉपरली अपना ऐप हो चुका है, तो आपको ऐप के अंदर ही सारी चीजें मिलेगी। स्टडी मटेरियल का टैब में आप जा सकते हैं, प्रॉपर फोल्डर्स बनाए हुए हैं, वहां पे आपको डिटेल्स मिलेगा। आई होप कि आपको ये जो अभी प्रॉब्लम है कि एग्जैक्टली POSTPONED होगा कि नहीं होगा, उस बात बारे में क्लैरिफिकेशन मिला होगा। जब तक नोटिफिकेशन नहीं आएगा तब तक हम इसी तरीके से प्रिपरेशंस करते रहेंगे और नोटिफिकेशन जैसे ही आ जाएगा वैसे मैं एक वीडियो बना के आपके साथ शेयर कर दूंगा। Thank you very much, bye bye.